आज मैं आपको इस video में haryana board के ग्यारहवीं कक्षा के छात्रों का english विषय का अर्धवार्षिक परीक्षा यानी कि half yearlyexam का जो पेपर होगा 10 अक्टूबर को, इस एग्ज़ाम के अंदर आपका क्वेश्चन पेपर kaisa ayega उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। यानी कि इस क्वेश्चन पेपर को देखने से आपको ये पता चलेगा कि आपका क्वेश्चन पेपर kaisa ayega और उसके अंदर किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि haryana board जो है छठी से लेकर आठवीं तक के बच्चों का जो क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन है वो एक जैसा रखता है। उसके बाद नौवीं और दसवीं के क्वेश्चन पेपर जो, जो डिज़ाइन होते हैं वो एक जैसे होते हैं, सेम होते हैं। और उसके बाद ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के छात्रों का जो क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन होता है वो एक जैसा होता है, सेम होता है। और दस ग्यारहवीं कक्षा के अंदर जो है english विषय के अंदर कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो ग्यारहवीं कक्षा कक्षा से ही आने शुरू होते हैं और वो क्वेश्चन जो है उसी तरह के क्वेश्चन बारहवीं में भी पूछे जाते हैं। तो इसलिए उन क्वेश्चनों की आपको इस साल यानी कि ग्यारहवीं में ही अच्छे से तैयारी करनी चाहिए ताकि आपको बारहवीं में भी कोई समस्या ना हो। अब मैं आपको इस video के अंदर क्वेश्चन पेपर दिखाऊंगा और बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन जो हैं ऐसे हैं जो ग्यारहवीं कक्षा में आने शुरू होते हैं। video अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट video अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं half yearly assessment यानी कि अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए क्वेश्चन पेपर है सितंबर 2024, ग्यारहवीं कक्षा का है, english विषय का है। 40 नंबर का आपका पेपर आएगा और 90 मिनट मिलेंगे आपको क्वेश्चन पेपर सोल्व करने के लिए। और सबसे पहले सेक्शन ए के अंदर रीडिंग स्किल के अंदर 10 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, 5 नंबर का अनसीन पैसेज आएगा और 5 नंबर की नोट मेकिंग आएगी। तो यहाँ पर जो है पहले आपको इस पैसेज को पढ़ना है, अनसीन पैसेज है, इसको पढ़ें, समझें और इसके नीचे क्वेश्चन मिलेंगे और जो क्वेश्चन आएंगे वो एमसीक्यू वाले आएंगे, यानी कि क्वेश्चन होगा और उसके नीचे 4 चॉइस होगी, उनमें से एक आंसर है। तो यहाँ से क्वेश्चन आपके स्टार्ट है, ऊपर पैसेज था, उसको पढ़ना है, समझना है, फिर इन क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। उसके बाद reading, read the following passage and make notes on it and gives a suitable title, यानी कि इस पैसेज को पढ़ना है और इसके अनुसार और फिर नोट बनाने हैं। और ये क्वेश्चन जो है पहले दसवीं तक आपने नहीं देखा था, ये ग्यारहवीं कक्षा से ही आना शुरू होता है और इसी तरह का क्वेश्चन जो है बारहवीं में भी आएगा, यानी कि नोट मेकिंग का क्वेश्चन जो है ग्यारहवीं और बारहवीं में ही आने शुरू होते हैं, यानी कि ग्यारहवीं में शुरू होता है और फिर ये बारहवीं में भी आता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो पैसेज है इसको पढ़ना है और इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है यानी कि नोट है वो तैयार करने हैं। अभी इस video के अंदर मैं आपको केवल अनसोल्ड पेपर दिखाऊंगा और जल्द ही इस क्वेश्चन पेपर का जो सॉल्यूशन है कंप्लीट वो भी मैं अपने चैनल पर अपलोड करूंगा। वहां पर जो है आंसर में आप देख सकते हैं कि देख पाएंगे कि किस तरह से इनका इस क्वेश्चन का आंसर लिखना है।
और अगर आपको आता है ये नोट मेकिंग तो आपको ये पैसेज पढ़ना है और फिर आंसर लिखना है और फिर जो मैं सॉल्यूशन अपलोड करूँगा वहाँ पर आप अपने आंसर को मैच करके देख सकते हैं। On the basis of your reading of the passage make notes on it, यानी कि जो आप पढ़ोगे उसके आधार पर आपको नोट तैयार करने हैं। और यहाँ पर इसका जो है सूटेबल टाइटल भी, यानी कि ये पैसेज पढ़कर इसका जो है नाम भी रखना है, टाइटल भी देना है इसको। उसके बाद सेक्शन बी के अंदर राइटिंग स्किल के अंदर पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा और दो क्वेश्चन आएँगे, चॉइस में भी एक होगा क्वेश्चन, दोनों में से एक करना है। और यहाँ पर जो क्वेश्चन आ सकता है वो या तो एप्लीकेशन आ सकती है या फिर एक लेटर आ सकता है। यहाँ पर जैसे मैंने कि जो है लेटर दिया हुआ है, you bought an LED TV from Goyal electronics and furniture house, यानी कि आपने एक एलईडी टीवी ख़रीदा है, ये दुकान का नाम है, opposite Moti cinema Rohtak. For few month the LED TV work properly, यानी कि कुछ महीनों तक जो एलईडी टीवी है वो प्रॉपरली यानी कि उचित तरीके से काम करती रही। But now it has started giving trouble, लेकिन अब उसने समस्याएँ देनी यानी कि मुसीबत देनी शुरू कर दी है। पॉइंटिंग आउट द डिफेक्ट, यानी कि जो डिफेक्ट है, जो कमी है उसको बताते हुए, पॉइंट करना यानी कि इशारा करना यानी कि कमी बताते हुए, राइट लेटर, लेटर लिखना है ऑफ कंप्लेन, कंप्लेन का 100 टू 120 वर्ड्स, 100 से 120 शब्दों के अंदर ये जो है लेटर लिखना है आपको डीलर को, रिक्वेस्टिंग हिम टू रिपेयर और रिप्लेस द सेट, कहते हैं कि या तो रिपेयर कर दें या फिर इस सेट को रिप्लेस कर दें। तो एक तो लेटर है और इसके अंदर एक आएगा, यहाँ पर जो दिया गया है वो है नोटिस। तो इन दोनों में से कोई एक करना है आपको एग्ज़ाम में। उसके बाद सेक्शन सी के अंदर ग्रामर के क्वेश्चन आएँगे, पाँच क्वेश्चन आएँगे ग्रामर से। तो यहाँ पर जो है आप इन क्वेश्चनों को सोल्व करके देख सकते हैं, इससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कैसी है। और सॉल्यूशन में मैं इन सभी क्वेश्चनों का आंसर भी बताऊंगा। उसके बाद है सेक्शन डी लिटरेचर। यहाँ पर जो है तीन नंबर का सीन पैसेज आएगा, यानी कि आपके पार्ट से जो है एक पैसेज आएगा और इसके नीचे जो है क्वेश्चन होंगे। दसवीं में भी इस तरह के क्वेश्चन आते थे। और उसके बाद एक आएगा स्टेंजा पोएम से और इसके नीचे भी क्वेश्चन होंगे। दोनों में से कोई एक आपको करना होगा, चॉइस है आपकी, जो भी आसान लगे वो आपको एक करना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स में पाँच नंबर वाला क्वेश्चन आएगा। ये सभी क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन पेपर के अंदर जो क्वेश्चन दिए गए हैं सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, इनकी तैयारी ज़रूर करें। पहला क्वेश्चन है give a brief character sketch of Mrs Fitzgerald, Mother's Day पाठ का नाम है ये। उसके बाद एक क्वेश्चन चॉइस में भी मिलेगा, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में। उसके बाद है question number seven, question number eight, उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइन, ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, इनकी ज़रूर तैयारी करें। और उसके बाद है क्वेश्चन नंबर टेन। तो ये था आपका ग्यारहवीं कक्षा का इंग्लिश विषय का अर्ध वार्षिक परीक्षा यानी कि half yearly exam के लिए क्वेश्चन पेपर। video अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट video अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।